भारतीय राजनीति का सशक्त नारी नेतृत्व कही जाने वाली सुषमा स्वराज का इंदौर से भी गहरा नाता रहा है और यही वजह है कि आज इंदौर में भी उनके कई संस्मरण याद किए जा रहे हैं। इंदौर की सीनियर डॉक्टर सुनंदा जैन से भी उनका गहरा रिश्ता रहा है। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
भारतीय राजनीति के इतिहास में एक सशक्त नारी नेतृत्व का प्रतीक रही स्वर्गीय सुषमा स्वराज। आज वो हम सबको अलविदा कहकर ज़रूर इस दुनिया से चली गई हैं, लेकिन अब यादों के झरोके में कहीं ना कहीं उनका रिश्ता और नाता हिंदुस्तान के दिल मध्य प्रदेश से बहुत गहरा है और यही नाता उनका मध्य प्रदेश के दिल इंदौर से भी है। किस तरह से आज देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की पूर्व कार्यपरिषद सदस्य और इंदौर की वरिष्ठ जानी मानी चिकित्सक डॉक्टर सुनंदा जैन मैडम पूर्व केंद्रीय मंत्री स्वर्गीय सुषमा स्वराज के साथ साझा की अनमोल पलों को लेकर अपनी यादें जो हैं आज साझा कर रही हैं और कैसे उन्हें वो पल याद आ रहे हैं जब सुषमा स्वराज इंदौर की सरजमी पर आई थी, एक कार्यक्रम में शिरकत करने आई थी और बड़प्पन, देश प्रेम और मातृत्व की झलक जो है सुषमा स्वराज जी की हर बात में परिलक्षित होती थी। हमारे साथ डॉक्टर सुनंदा जैन जी हैं, सीधी बात करते हैं और जानने समझने की कोशिश करते हैं कि जब जब भी सुषमा स्वराज जी इंदौर आती थी वो कौन से पल थे जो कि और वो कौन सी खास बातें थीं जो उन्हें बहुत पसंद थी और खास तौर पर वो उनके साथ साझा करती थी। डॉक्टर जैन मैम, किस तरह से आपको वो पल याद आते हैं आज इस पल पर? हमें अलविदा ज़रूर वो कह गई हैं, लेकिन कई यादें जो हैं पीछे छोड़ गई।
हाँ, उनकी जो यादें हैं वो तो कभी भुला ही नहीं जा सकती। हर पल याद आता है, हर सिचुएशन याद आती है और उन्होंने क्या बोला था, क्योंकि इतनी महान लेडी को डाउन टू अर्थ देखते हैं, ग्रास रूट कार्यकर्ता के हिसाब से देखते हैं, तो ऐसा लगता है कि हम जैसे छोटे लोगों से बात करने में भी वो इतना ही इंटरेस्ट लेती थी जो वो बाहर लेती होगी। और जैसे इंदौर में वो आई थी जब मेरा एक सुरक्षित मातृत्व प्रोग्राम लॉन्च हो रहा था, फॉक्सी का जो स्त्री रोग संगठन का, तब आई थी तो मैंने कहा कि मैंने आप अगर उद्घाटन कर देंगे तो शुभ रहेगा और हम आगे कुछ काम कर पाएंगे। तो उन्होंने बोला कि हाँ मैं बिल्कुल ज़रूर आऊँगी। मेरे घर की गलियाँ छोटी होती हुई, पीर गली से होते हुए वो मेरे घर आए, तब मैंने सोचा भी नहीं था कि इतनी बढ़िया शख्सियत को मैं मेरे छोटे से घर में, छोटे से गलियों में बुला। और उन्होंने आके और वो प्रोग्राम का को सार्थक किया, वहाँ आया, उद्घाटन करा और उसके बाद वो तीन चार साल तक अच्छी तरह से हम लोग कर पाए और आज भी हम वो अचीव कर पाए जो हमने सोचा था।
मैम, सुषमा स्वराज जी को कहा जाता है कि वो दीदी के नाम से लोग उन्हें पुकारते थे। आपके साथ जो पल रहा या 2007 में जो बड़ा कार्यक्रम था, किस तरह से घर के परिवार के लोगों से वो मिली थी और क्या-क्या बातें हुई थी जो आज भी आप जो है भुला नहीं पाई?
नहीं, एक्चुअली क्या है कि वो एक एक डेढ़ साल मेरे से एज में बड़ी थी तो दीदी ही है, है पर उन्होंने कभी ये फील होने नहीं दिया कि वो बहुत ऊंची पॉलिटिशियन है, स्टेट्समैन है और हम बहुत छोटे हैं। मेरे घर में घर, घर छोटा सा है गलियों में, और उसमें घर में आई, नाश्ता वगैरह सब कर रहे थे, बाकी सब लोग फोटोग्राफ खिंचवा रहे थे। मेरे सास ससुर एक कोने में बैठे बैठे देख रहे थे कि क्या हो रहा है। तो फिर वो उठी और वो बोली मुझे आपके साथ फ़ोटो खिंचवाना है। मतलब वो एम्बेरसमेंट भी उनको नहीं हुआ कि उन्होंने नहीं खिंचवाया। तो ऐसे लगता है कि छोटे से छोटे आदमी बड़े से बड़े आदमी को किसी तरह से रिस्पेक्ट दिया जाता है और इस तरह से ये चीज़ें ऐसी रहती है कि दिमाग से कभी बाहर जाती नहीं है।
क्या लगता है आपको अचानक सुषमा जी का इस दुनिया को अलविदा कह जाना कितना बड़ा, कितना स्तब्ध कर जाता है? जब पहली बार आपने खबर सुनी तो हैरान कर देने वाली ये खबर थी, पूरे देश को विश्वास नहीं हो रहा था कि सुषमा जी इस दुनिया को छोड़कर चली गई।
हाँ, मुझे भी विश्वास नहीं हुआ क्योंकि हेल्थ के बारे में बहुत कॉन्शियस थी, खान पीन के बारे में कॉन्शियस थी, अभी ऑपरेट भी हुई थी, पर पता नहीं नियति को कुछ और ही मंजूर था और वो अलविदा कह गई। मुझे तो ऐसा लगता है कि बहुत बड़ा वैक्यूम हो गया है और उस वैक्यूम को फिल करने के लिए हज़ारों लाखों महिलाएं भी कम रहेगी, ऐसा मेरा पर्सनल मानना है।
मैम, आप क्या कहना चाहेंगे? आज आपको बहुत याद आ रही होंगी, मिस कर रही होंगे आप सुषमा जी को, लेकिन किस तरह से आपको लगता है कि उन्होंने पूरे देश को एक न केवल संदेश दिया है बल्कि राजनीति में रहकर भी शुचिता और पूरी तरह से परिपक्वता का जो है उदाहरण उन्होंने पेश किया है?
अ, मेरे राय में वो परफेक्ट लेडी थी, कहीं कोई कमी आप ढूंढो तो भी मिल नहीं सकती। उनका यही कहना था कि अच्छा व्यवहार करें, अच्छी तरह से रहे, अच्छे अपने प्रिंसिपल्स रखें, तो जो चीज़ हम चाहते हैं वो पाके रहते हैं और इससे हम तो खुश रहते हैं, सुखी रहते हैं, तो पूरी, पूरा वर्ल्ड खुश रह सकता है।
दिल को कहीं ना कहीं यहाँ पर जो है एक नरमी देती हैं और सुषमा स्वराज जी की जो यादें हैं वो वाकई में हम एक जिंदा दिल व्यक्तित्व की धनी जो है शख्सियत यानी कि स्वर्गीय सुषमा स्वराज जी की राजनीतिक सफ़रनामे की याद भी दिला देती हैं। डॉक्टर सुनंदा जैन जी जो कि बता रही थी कि लगातार जब जब भी वो इंदौर आती थी तो किस तरह से एक सादगी, सरलता और बड़प्पन उनकी तमाम बातों में न केवल परिभाषित होता था, दिखाई देता था, बल्कि राजनीति में रहकर भी आम जनता की सेवा का जो जज्बा था वो सुषमा स्वराज जी में पूरी तर, पूरी तरह से देखने को मिलता था। तो ये था सुषमा स्वराज जी का इंदौर कनेक्शन। उम्मीद है कि आज न केवल भारत बल्कि पूरी दुनिया एक ऐसी सशक्त राजनेता को अलविदा कह रही होंगी और बल्कि नम आंखों से उन्हें विदाई भी दे रही होंगी। फिलहाल वीडियो जर्नलिस्ट अरुण यादव के साथ Mahendra Singh, MP news Indore.